Hello students, today we will do our resource material which is given on your page number 49. बेटा इसके अंदर आज हम करेंगे शॉर्ट कंपोजिशन। लॉन्ग कंपोजिशन में जैसे हमने लेटर राइटिंग किया था, इसी तरह से शॉर्ट कंपोजिशंस होते हैं जिसके अंदर हमारी वर्ड लिमिट्स जो है वो बहुत 50 या 60 तक होती है। रिसोर्स मटेरियल वो है, राइटिंग सेक्शन होता है जहाँ पर क्वेश्चन पेपर्स के अंदर आप variety of short and long writing task दिया जाता है, जिस तरह से लेटर राइटिंग आ गया, नोटिस है, ईमेल है, diary entry, short stories, article, debate and speech, ये सारी की सारी हमें हेल्प करती हैं स्टूडेंट्स की राइटिंग स्किल को इम्प्रूव करने के लिए। तो आज हम उसी में से ही एक शॉर्ट कॉम्पोजिशन ले रहे हैं, नोटिस। अब नोटिस क्या है? नोटिस जिस तरह से आप स्कूल के अंदर देखते हैं, आपके नोटिस बोर्ड के ऊपर नोटिसेस लगे होते हैं, या कहीं पर भी आप ऑफिसेस में जाते हैं वहाँ पर भी किसी को कोई इन्फॉर्मेशन देती देनी होती है तो हम नोटिस बोर्ड के ऊपर उसको लगा देते हैं सो that कि आप वहाँ से पढ़ सकें। तो ये नोटिसेस जो होते हैं ये मोस्टली हमारे इसी काम के लिए आते हैं। कई बार शॉर्ट नोटिसेस इवन गवर्नमेंट्स भी निकालती हैं आ, उसको पैम्पलेट्स के ऊपर या न्यूज़पेपर्स के अंदर। आज हम इसके अंदर कुछ चीज़ें रिमेंबर करेंगे कि इसके अंदर किस तरह से हमें, जब भी हम नोटिस लिखते हैं इसके अंदर कभी भी हम आई या यू का यूज़ नहीं करेंगे। We do not use I and you in a notice. दूसरा है put the notice in the box. एक बॉक्स बनाकर उसमें हम नोटिस लिखते हैं। इसको हम जस्ट uh, लेटर लिखा था उस तरीके से नहीं लिखेंगे। थर्ड थिंग आती है, notice must all have all the necessary information like time, date, venue and topic of discussion. Notice के अंदर सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप किस टाइम पर उसको लिख रहे हैं, कौन सी डेट का है और वेन्यू क्या है एंड टॉपिक कौन सा है, मतलब कि कहाँ से लिखा जा रहा है, वेन्यू किसके लिए है। तो वो डिस्कशन पूरा का पूरा देना बहुत ज़रूरी होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। The purpose of notice should be clear, और उसके अंदर जो भी हम बता रहे हैं वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। The presentation of fact should be neat. जो प्रेजेंट कर रही हैं, एक तो हमारी राइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, इसीलिए बार बार टीचर्स आपको बोलती हैं कि राइटिंग इम्प्रूव करने के लिए डेली वन पेज आप राइटिंग लिखा करो, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स अभी फोर्थ से फिफ्थ में जाएंगे, फिफ्थ में फिफ्थ से आपका पेन स्टार्ट हो जाता है और वहाँ पर आप रब करके नहीं कर सकते, तो अब आपकी राइटिंग, आपके स्पेलिंग्स, आपका जो वर्ड है सिलेक्शन प्रॉपर होना चाहिए।
नेक्स्ट थिंग आती है mention the date of writing the notice. Date हमेशा मेंशन करो, क्योंकि अगर डेट नहीं होगी तो नोटिस का कोई मतलब नहीं, कब का है नहीं पता चलेगा। The notice should have the name of the person. Notice जो भी लिख रहा है उस पर्सन का नेम होना बहुत ज़रूरी है, उसका सिग्नेचर और उसका डेजिग्नेशन या फिर क्लास होनी बहुत ज़रूरी है। अगर मॉनिटर लिख रहा है तो मॉनिटर अपना नाम लिखेगा, अपने सिग्नेचर करेगा एंड किस क्लास से है वो क्लास मेंशन करेगा। The word limit is about 50 to 60 words. अब डेजिग्नेशंस कई बार होता है क्लास के अंदर आपको अलग-अलग ग्रुप बनाकर अलग-अलग आप, आपको डेजिग्नेशन दिया जाता है, इंचार्जेस बनाया जाता है, तो वो मेंशन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसी से ही ना उसके ऊपर एक अट्रैक्शन बनता है और समझ में आता है कि हाँ ये उस ग्रुप ने लिखा है तो it means वो बिल्कुल सही होगा। तो इसीलिए ये चीज़ें करनी बहुत ज़रूरी होती है। अब नीचे जैसे आपकी बुक के अंदर ये लेआउट दिया गया नोटिस का, ये देखो बहुत बड़ा बड़ा नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन और प्लेस, कौन सी जगह पर यहाँ पे स्कूल है, इंस्टीट्यूशन है, कॉलेज है, ऑफ अपनी कंपनी है, उसका नाम और उसकी प्लेस लिखा है। देन डेट लिखी है, नोटिस बहुत बोल्ड लिखेंगे, देन सब्जेक्ट हेडिंग लिखेंगे यहाँ पर किस सब्जेक्ट के लिए आप लिख रहे हैं। फिर आता है हमारा कंटेंट, उसके अंदर हम डायरेक्ट बात करते हैं। आ, इसमें आई एंड you का यूज़ नहीं होता है। एक या दो लाइन के अंदर, यानी 50-60 वर्ड्स इन सबको मिलाकर होने चाहिए, तो दो या तीन लाइन में आपने अपनी बात लिखनी है यहाँ पे। उसके बाद आप क्लोजिंग करेंगे तो यहाँ पर आप अपना सिग्नेचर डालेंगे, नीचे अपना नाम लिखेंगे, उसके बाद आप अपना डेजिग्नेशन लिखेंगे या क्लास लिखेंगे, और इसको आपने एक बॉक्स के अंदर बनाना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं, लाइक इमेजिन करवाया है कि आप मोहनीश हैं and you wish to sell your class fourth text book, क्योंकि अभी फिफ्थ में जाओगे तो आप अपनी ट्वेल्व फोर्थ की बुक्स जो हैं वो वेस्ट ना जाएं और किसी और के काम आ जाएं, क्योंकि पेपर भी बचाना बहुत ज़रूरी है, तभी हम अपने ट्रीज़ को सेव कर सकेंगे, एनवायरनमेंट को सेव करेंगे। तो हम अपनी बुक्स को ख़राब ना करें, अपने पढ़ने के बाद हम उनको दूसरों को यूज़ करने के लिए दें। तो यहाँ पर वो सेल कर रहे हैं अपनी फोर्थ की बुक्स को, जिसके ऊपर उन्होंने 50% डिस्काउंट रखा है।
जितने रेट्स में खरीदी उससे हाफ रेट में। So write a notice giving relevant details of the book you want to sell. तो आपने एक नोटिस देना है, क्योंकि आपके पास जब तक आप नोटिस नहीं दोगे कोई भी नहीं आएगा आपके पास, उनको पता ही नहीं है कि कौन बुक्स देना चाहता है या नहीं देना चाहते। तो यहाँ पर जिस तरह से ये है सालमान पब्लिक स्कूल हिसार, यहाँ पे आप अपने स्कूल का नाम लिखकर और कहाँ पर है उसका नाम लिखोगे, देन यहाँ पर डेट डालेंगे, बॉक्स बनाकर उसके अंदर नोटिस बोल्ड लिखा है, स्कूल का नाम बोल्ड लिखा है, सेल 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 यहाँ पर, क्योंकि वो जो है सेल में कर रहा है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में दे रहा है, तो सेल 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 यहाँ पर आपने वो पैम्पलेट्स देखे होंगे। फिर यहाँ पे लिख रहा है a complete set of class fourth text books is offered for sale at fifty percent discount. These books are neatly covered and are in excellent conditions. Condition क्या है बुक्स की और किस परसेंट, बस इतनी सी बात आपने लिखनी है। All those interested in buying any, uh, buying may contact the undersigned during the recess. तो जो भी इंटरेस्टेड है बाय करने के लिए वो कांटेक्ट करे जिसने यहाँ पे सिग्नेचर किया है उससे ड्यूरिंग the recess. Mohnish नीचे अपनी क्लास मेंशन कर दी है फोर्थ सी। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, अपने नोटिस को लिखते हैं। Okay students, I hope you understand. Okay, have a good day, thank you.